स्वागत है दोस्तों। तो आज हम बात करने वाले हैं इस साल के 2023 में छः महीने बीत चुके हैं, तो छः महीनों में कौन सी फिल्म ने कितनी कमाई कर ली, आज हम विथ फिगर्स आपको पूरी डिटेल दी जाएगी। स्वागत है आप सबका मेरा चैनल U_Filmi. जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने followers bell icon all set पे दबा दीजिए ताकि आपको ऐसे नोटिफिकेशंस जल्द से जल्द मिलते रहेंगे। तो जून महीना खत्म हो चुका है, छः महीने हो चुके हैं। आज आपको डिटेल्स दी जाएगी कि नेट कलेक्शन इंडिया से नेट कलेक्शन कितना हुआ है। मैं सिर्फ बात कर रहा हूं हिंदी फिल्म्स की, कोई भी लैंग्वेज की हो, लेकिन हिंदी वर्जन में उन्होंने कितने कलेक्शन कर ली उसकी। तो, तो 10 नंबर पे आती है रानी मुखर्जी की film Mrs Chatterjee versus Norway, जिसने कमाए 10.50 करोड़ रुपए। 9 नंबर पे आती है अक्षय कुमार और इमरान हाशमी की फिल्म सेल्फी, जिसने कमाए 16.60 करोड़ रुपए। और उसके बाद 8 नंबर पे कार्तिक आर्यन और कीर्ति सेनन की शहजादा, जिसने कमाए 32 करोड़ रुपीस। सातवें नंबर पे आती है हाल ही में रिलीज हुई सारा अली खान और विकी कौशल की जरा हटके जरा बचके, जिसने कमाए 79 करोड़। हाँ हाँ 79 करोड़, ये लगभग हिट मानना तय है इस फिल्म को। उसके बाद छठे पायदान पर है अजय देवगन स्टारर और डायरेक्टर फिल्म भोला, जिसने कमाए 81 करोड़ रुपीस। पांचवें नंबर पे आते सलमान खान की kisikabhaikisikijaan, जिसने इंडिया में नेट कलेक्शन किया है 110.03 करोड़ रुपए। चौथे नंबर पे आई, जिसे हम डिजास्टर भी कह सकते हैं, बहुत बड़ी बजट की फिल्म थी, बहुत लोगों की आशा थी कि ये फिल्म हिट हो जाए, लेकिन उसने कमाए सिर्फ 141.8 करोड़ रुपीस। आज प्रभास और सैफ अली खान स्टारर adipurush। तीसरे नंबर पे आती है द मोस्ट लविंग स्टोरी, बहुत ही बढ़िया फिल्म तू झूठी मैं मक्कार, जिसने कमाए 142 करोड़ रुपीस। 2 नंबर पे आती है बहुत ही कम बजट की फिल्म, जिस, जिसकी किसी ने भी आशा नहीं की थी कि ये फिल्म इतनी बड़ी सुपर डुपर हिट हो सकती है, thekeralastory, जिसने कमाए 239.3 करोड़ रुपीस। और नंबर 1 पे सबकी चहेती, जिसने बॉलीवुड में हिस्ट्री क्रिएट कर दी, बॉलीवुड में जो मायूसी छाई थी, जो पब्लिक ओटीटी पे फिल्म देखता था, थिएटर में पिक्चर देखने नहीं आता था, थिएटर में जो खींच कर लाया shahrukh khan, Deepika, John Abraham starrer pathaan। Pathaan की लाइफ टाइम कलेक्शन इंडिया से नेट होती है 543.05 करोड़ रुपीस। तो दोस्तों, आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और ऐसे ही अपडेटेड वीडियोस चाहिए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि ऐसे वीडियोस आपको जल्द से जल्द मिलते रहेंगी। यहीं पे विदा लेता हूं, बाय बाय फ्रेंड्स।